हेलो जी, नमस्ते, राम राम, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। और मैं सुबह सुबह ठंड में ना बाहर इतना कोहरा आ रखा है, बहुत ठंड हो रखी है। सुबह सुबह ठंडे पानी में ना कपड़े धोने लग गई हूँ, क्योंकि भाई हमने फिर जाना है यूपी, तो अभी नाश्ता वगैरह भी करना है। तो हम चल दिए थे भाई घर का सारा काम ख़त्म करके ना। तो ईशांत के पापा को अब स्कूल में देनी है सब्जियां वगैरह, तो मिड डे मील की, तो अभी रुक के वो देनी है। तो ये देखिए दो बच्चे आ चुके हैं और ये बाउंड्री स्कूल की है भाई, तो ये देने जा रहे हैं इनको सब्जियां। तो मैं कह रही थी भाई हमें जाना है आज यूपी में और हम पहली बार जाएंगे, और वहाँ पे ना मेरे मासड़ जी की क्रिया है, तो ईशांत और नहीं जाएंगे, बच्चे नहीं जाएंगे, दो मेरे भतीजे हैं और एक ईशांत, ये तीनों ना घर ही रहेंगे ईशांत के नानू के पास, उनको इनके पास छोड़ देंगे बच्चों के पास। तो हम सारे जाएंगे, भाई भाभी मम्मी मैं और ये, और पहली बार तो भाई छछरौली से बाहर निकल चुके हैं। ये ईशांत के पापा की गांव की तरफ बढ़ रहे हैं। ये सारा ईशांत के पापा का एरिया है भाई गांव का, तो मतलब कि ये ईशांत के पापा का गांव है भाई। यहाँ इन सड़कों पे, इन गलियों पे ईशांत के पापा की ज़िंदगी बीतती है। ये गली हमारे घर जा रही थी भाई, जहाँ मैं शादी करके आई थी दुल्हन बन के। ये वो वाला गांव है भाई जहाँ मैं दुल्हन बन के आई थी। और एक सड़क ये जाएगी भाई हमारे घर पे, ये वाली। तो ये ईशांत के पापा का गांव पीछे रह चुका है और दो तीन किलोमीटर की दूरी पर फिर ये मेरा गांव आ जाता है भाई। ये मेरे गांव की सड़क है। तो हमारे गांव से ना बस स्टैंड तक भी ये काफ़ी लंबा सफ़र बैठता है जो पैदल चलना होता है। पर अब तो साधन है अभी सबके पास। पहले जब हमारा स्कूल टाइम था ना, अब भी वैसे पैदल ही जाते हैं बच्चे जो बस पकड़ते हैं बस स्टैंड से, यहाँ से इतनी दूरी तय करके। और ये गांव में एंट्री करते ही पीर बाबा और एक साइड गुरुद्वारा। तो यहाँ भाई जब भी एंट्री करती हूँ मैं तो यहाँ सिर झुका के ज़रूर जाती हूँ पीर बाबे पे भी और गुरुद्वारे पे, ये मैं कभी नहीं भूलती। और भाई ये सड़क सीधी रुकेगी हमारे घर जाके। तो हम पहुँच चुके हैं। <clears throat> तो ले लेते हैं भाई मम्मी और को, जितनी वीडियो बनेगी तो बनाऊंगी, फिर देखते हैं किस टाइम उधर से वापस आएंगे। और हम घर पहुंच चुके हैं भाई ये। तो हम घर से उनको लेके चल दिए थे भाई मम्मी और को। और ना वीडियो बनाना याद नहीं रही क्योंकि भाई हम लेट हो चुके थे, ग्यारह बज गए थे। और भाई का ना फ़ोन बार बार आ रहा था, आजो लेट हो गए हैं, आजो लेट हो गए हैं। तो <clears throat> अब हम <clears throat> यूपी में एंट्री कर रहे। और ये ताजे वाला भाई yamunanagar हरियाणा में बहुत फेमस जगह है ये ताजे वाला। तो हम यहाँ से ना यूपी में एंट्री कर रहे हैं। ये अभी इसका मेन द्वार बनने वाला है भाई ये।
ये देखिए बहुत अच्छा बनेगा जब कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं तो भी पहली बार इधर आई हूँ और इतना अच्छा एरिया है ना, बहुत अच्छा एरिया है। तो मैं बोल रही थी जब मौसम थोड़ा ठीक हो जाएगा तो फिर हम इधर घूमने के लिए आएंगे। और बीच में ना इतनी मतलब नहरें, और ये अंग्रेज़ों के टाइम का भाई पुल बना हुआ है, ब्रिज सा है। तो फिर मैं ईशांत के पापा को बोल रही थी तो फ्री टाइम में आएंगे हम। और ना नदियाँ सी चल रही हैं, बिल्कुल साफ़ पानी की, इतना अच्छा एरिया था। तो हम घर आ चुके थे भाई। ये ना अगले दिन सुबह की क्लिप है। तो ईशांत ने भी हमें मना लिया। ईशांत कहता है मम्मा मैं दो तीन दिन रहूँगा। तो हमने ईशांत को यहीं छोड़ने का <laughs> इरादा बना लिया, भी रह ले चल कोई बात नहीं। तो ये इधर बैंगन लगे थे, तो मैं कह रही थी ताज़े ताज़े बहुत अच्छे बनते हैं, या तो इनके पकोड़े बना लेंगे या सब्जी बनाएंगे तो अच्छी बनेगी। और मम्मी कह रही थी साग भी तोड़ लो, भी साग भी खड़ा है, ये थोड़ा सा इधर कच्चा छोड़ रखा है साग सब्जी के लिए। तो बस वही तोड़ने लगी थी और थोड़े से ले रही थी फूल। तो भाई ईशांत के वैसे तो हम कपड़े भी नहीं लेके आए थे, पर ये तो पता ही नहीं था कि ईशांत रहेगा। तो कपड़े देखते हैं इसके एक दो दिन में पहुंचा देंगे या फिर परसों, नहीं नहीं कल, कल नया साल है तो हम मंदिर आएंगे तब ईशांत के कपड़े पकड़ा देंगे, ऐसा कुछ प्लान किया है। अब आगे देखते हैं कैसे इसके कपड़े आएंगे। अगर कपड़े नहीं भी आएंगे तब भी चल जाएंगे, क्योंकि भाई भतीजा है वो इसी के साइज़ के साइज़ के ही कपड़े इसको और उसको सेम ही नाप है, तो एक दूसरे के डाल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इधर ना ये गेंदे के ना पौधे खड़े थे छोटे छोटे, वो लेने लगी थी, क्योंकि ये वाला गेंदा ना मेरे को बहुत पसंद है, गेंदी सी है मैरून से कलर की, वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। तो बस ये लेके अभी हम चलने वाले थे, तो चल ही दिए। तो बीच में हमें ना लड़कियां मिल गई थी भाई जो पैदल जाती है, मैं बता रही थी ना, वहाँ से पैदल मतलब काफ़ी रास्ता पार करना पड़ता है। तो हमने इनको बिठा लिया था भाई चलो हम छोड़ देते हैं, स्कूल तक छोड़ देंगे। पर ये कह रही थी फिर इतना जल्दी हम जाके ना स्कूल में करेंगे क्या, तो फिर ये यहाँ बस स्टैंड पे भाई उतर गए। तो बस स्टैंड दूसरी साइड बना हुआ है, तो यहाँ बस की इंतज़ार करेंगी ये लड़कियाँ भाई। तो मैं कह रही थी बाय, इनको बोल रही थी, फिर ये बाय करने लगी थी।
और रास्ते में बहुत धुंध आ रखी थी, कुछ भी नहीं नज़र आ रहा था। तो
पहुंच चुके हैं जी हम घर। तो अभी ईशांत के पापा नहाने गए हैं, ये कपड़े पड़े हैं भाई जो अभी निकालने हैं क्योंकि सर्दी में काफ़ी कपड़े हो जाते हैं। और इनके बाद मैं नहाने जा रही हूँ, बाल भी धोने हैं। तो फिर नाश्ता तो भाई घर से ही पैक करके हमें दे दिया है भाई <laughs> मूली के परांठे। तो नाश्ता तो बनाना नहीं, चाय बना के और वो जो नाश्ता उन्होंने दिया है मूली के परांठे वही खाएंगे। अब पहले नहाना कर लेते हैं, उसके बाद तो फिर मिलते हैं आपको। ये जो मैं कल कपड़े धो के गई थी भाई, मैं अंदर ऐसे ही घेर के चली गई थी, तो बाहर फिर कौन उतारता, तो इसलिए अब ये कपड़े बाहर जाएंगे भाई, बाहर सूखना डालेंगे इनको, फिर अब जब तक और कपड़े धोए जाएंगे।
भाई नहा ली हूँ मैं भी। तो हम कल क्रिया से आके ऐसा हुआ कोई भी नहीं नहाया, तो ऐसा तो होता ही नहीं, तो हम मतलब नहाते हैं क्रिया से आके, तो कल तो कोई नहीं नहाया, ठंड बहुत थी भाई। तो अभी मैं बाल भी धो के आई हूँ, नहा के आई हूँ। तो और उधर मैंने मशीन में भाई जो कपड़े हमारे कल के थे ना वो मशीन में डाल दिए हैं। और इधर ना ये थोड़ा गाजरें रखी थी मैं, खोआ तो पड़ा ही था, तो मैंने सोचा चलो वो थोड़ा सा कर देती हूँ, ठंड में ठीक रहता है, खा लेंगे। तो फिर मैं वो करके ना इधर आ गई थी क्योंकि कपड़े धो धुल चुके थे यानी कि, तो इनको अब पानी निकालना था इनमें से, तो मैंने सोचा बस मशीन में ही पानी निकाल दूँगी, अब कपड़े बाहर नहीं निकालूँगी, थोड़े थोड़े करके। तो बस वही काम करने लगी थी। और खाना तो उन्होंने दे ही दिया था घर से पैक करके। तो ईशांत के पापा चले गए थे भाई नाश्ता करके चाय पी के, तो वो चले गए थे। बस मैं ये जो कल के कपड़े थे बस इनको अभी सुखा के फिर देखते हैं बाहर गिराएंगे इनको, धो तो दिए हैं। तो बाहर कपड़े अभी इसलिए नहीं गिराए थे क्योंकि अभी ना धुंध सी आ रखी थी, तो फिर वो इन पे गिरती, तो फिर मैंने सोचा थोड़ा ये धुंध सी उड़ जाएगी ना फिर कपड़े सूखना डाल लूँगी, तो इसलिए नहीं अभी सूखना डाले थे। तो भाई मौसम तो बहुत ख़राब हो रखा है, क्या करें, काम तो करने पड़ते हैं। और क-, ये ना कपड़े काफ़ी सारे हो गए हैं, कुछ तो कल के थे और बस इनको गिराने में लगी थी मैं अभी। और हवा चल रही है, धुंध सी तो उड़ गई है, अब हवा देखियो कैसे चल रही है। अब पूरी जनवरी बस यही हाल रहना है भाई मौसम का तो।
तो सभी अपना अपना ख्याल रखें भाई ठंड में। तो ये देखिए भाई गाजरें ना अच्छे से पक गई थी तो इसमें मैंने फिर खोआ मिक्स कर दिया मावा। तो इसमें थोड़ा मीठा कम रह गया था, फिर ईशांत के पापा बोल रहे ऐसे तो थोड़ा अच्छा सा नहीं लगता ना फीका सा, तो फिर इसमें और मीठा डाल दो। तो फिर उसमें और मीठा डाला था भाई। मुझे तो लाइट मीठा अच्छा लगता है, मतलब मीठा कम ही पसंद करती हूँ, इनको ज़्यादा मीठे वाला पसंद है। तो बस ये बर्तन करने लगी थी मैं अभी, बस बाकी फिर मेरे पास कोई काम नहीं है, फिर मैं फ्री हूँ। तो फिर आराम से बैठेंगे और कल दे के आएंगे भाई ईशांत के कपड़े, ईशांत को बुला लेंगे मंदिर में, वहीं दे देंगे। बाय।